मस्ते दोस्तों कामी निक्य के चर्ण में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेस्पी जड़ा भी पसंद आती हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, सस्क्राइब जरूर कीजिएगा तो चलिए फटा-फट से शुरू करते हैं तो चलिए फटा-फट से हम चुरू करते हैं, तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने पालक ले लिया है, यहाँ पे मैंने एक गड़ी पालक को अच्छे से बीन करके, 2-3 बार धो लिया है, तो फ्रेंड्स पालक को धो अच्छे से जरूर लीजेगा, इसमें मट्टी होती है, तो चल पालक कट कर लेते हैं जादा पतला काटेंगे लिए ठीक हम आप से करी भाट कर लेटे हैं नीमें पालक लेड़ें या का मिक्सिंग बोल और इसमें हम सारी कटीवी पालक डाल देंगे आज हम बना रहे हैं पाला का बहुत ही स्वादिश्ट नास्ता इस होली पे जरूर बनाईए क्योंकि सभी के यहां महमान आते जाते रहते हैं तो यह रस्पी जरूर ट्राइ कीजिए तो चलिए यहां पर मैंने दो प्यास को लंबा-लंबा काट करके ले लिया है आसे में बात और बताना चाहते हूं है अगर आप आलू पसंद करते हों तो यहां पर आलू भी काट करके डाल सकते हैं तो चलिए हरी मिश डाल दी है दो-से- तीन गफली काट करके उनक्राइद किया है तो सिर्फ मैंने एक कतोरी बेसन भी अज़ा लगवास देखेंगे और eigenजनी किसी कोई जो अविसा गोपकि परणी देक्क करेंगे अविस्में भी भी नहीं जो केंवास में परणी कि रहुते हैं इसको अच्छे से mix करेंगे अगर आपको यहां पर सूखा लगे तो आप यहां पर थोड़ा पानी डाल करके इसे bind कर सकते हैं लेकिन मेरी पालक काफी गीली थी तो अच्छे से bind हो गया है तो चलिए फड़ा फट से हमने पीना पानी डाले इसे अच्छे से bind कर लिया है और इ अगर चिली फ्लेक्स ना हो तो रेट चिली पावडर डाल दीजे एक चमज भर के डालेंगे चाट मसाला साथ में और टेस्टी बनाने के थोड़ा सा गरम मसाला एट करेंगे अधा चमज से भी कम ही डाला है मैंने लगवार आदा चौथा यह चममत के करीब डाला है तो चल चोड़े और बेसन हमारा अच्छे से फूल जाए तो चलिए फटा-फट से अभी हम इसे नहीं बनाएंगे सिर्फ कवर करके दस मिनट के लिए छोड़ देंगे फ्रेंट्स दस मिनट के लिए जरूर चोड़ दीजेगा बेसन अच्छे से फूल जाएगा बहुत टेस्टी एक जुआइन क्रश करके हाथों से अगर हाथों से रगड़ करके डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आएगा तो चलिए यहां पर हमने जो गरम तेल होता है ना कड़ाई में साइड में गरम होने के लिए चड़ा दिया था बस दो चमश के करीब गरम तेल इसमें डाल दे करारे क्रिस्पी बन करके त्यार होते हैं तेल डालने का बस कारणी है कि बहुत क्रिस्पी खरे खरे यह बन करके त्यार होते तो चलिए तेल हमारा अच्छे से गरम हो गया है तो तेल को ना जादा हाई करना है और लो तो बिल्कुल नहीं करना है फ्रेंड्स हाई पे ही जो और करिस्पी भी बहुत अच्छे से होते हैं तेल बिल्कुल भी अब्जॉब नहीं करते हैं तो चलिए जैसे नॉर्मल हम लोग पकॉड़े बनाते हैं आपस उसी तरीके से मैंने सारे पकॉड़े डाल देंगे जितनी कडाई में जगी हो से साब से डाल देंगे और इन्हें ह पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं और अब पलट लेंगे क्योंकि नीचे से इन में हलकी गोड़न कोटिंग आ गई है देखिए बहुत टेस्टी लगते हैं इस होली पे अक्सर हमारे घरों में महमान आते हैं या खुद भी त्योहार का सीजन चल रहा है तो कुछ करेंगे ना कि आपको सुनके मजा आ जाएगा तो चलिए बाई अलटते पलटते हुए अमने ने गोल्डन क्रिस्पी होने तक बढ़िया से सीएक लिया है और अब इस तरीके की चलनी लेंगे और इस तरीके से चलनी में निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा का ओयल हो डाल देंगे तो फ्रेंट्स आप यहां पे जो है देख सकते हैं कड़ाई हमारी मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही बनी हुई है लो मत कीजिएगा क्योंकि लो फ्लेम पे ना अच्छे भी नहीं बनेंगे तेल भी पी लेंगे और अंदर से सौगी सौगी से बनेंगे कभी- मैंने पकोड़े खाए ना ऊपर से तो क्रिस्पी दिखती है लेकिन अंदर से बेसन दिखता है बेसन अंदर से बिलकुल कच्चा सा या फिर बेसन अंदर से जब कच्चा सा दिखता है ना तो बिलकुल भी पकोड़े टेस्टी भी नहीं बनते खाने में बहुत खराब लग मैंने आपको जैसे बताया ना वैसे जरूर डालिएगा एक दम क्रिस्पी अंदर तक बहुत अच्छे से पके हुए यह पकोड़े बन करके त्यार होते हैं तो चलिए फटा-फट से हमारा दूसरा बैच भी सिख करके त्यार हो गया इस तरीके से हम निकाल लेंगे यकीन मानि फटा-फट से हमने दो बैच बना करके त्यार कर लिए हैं थोड़ा सा बेशन बच गया है तो सारे ही मैं सेक लेती हूँ तो चलिए फटा-फट से हमने सब को डाल दिया है इन्हें भी हम अलटते पलटते हुए बढ़िया गोल्डन और क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे तो चलिए भाई हमारा तीसरा बैच भी बन करके बिलकुल त्यार है बहुत टेस्टी बनेते फ्रेंट सभी को बहुत पसंद आए मज़ा आगया खा करके तो फ्रेंट साब भी इस रेस्पी को जरूर बनाईए खाईए सब को खिलाईए और इस होली पे अपनी तारीफे जरूर करवाईए चलिए भाई हमारे हेल्दी सुपर टेस्टी क्रिस्पी क्रंची पालक के पकोड़े बन करके बिलकुल त्यार हैं बहुत हेल्दी है फ्रेंट्स बहुत टेस्टी है यकीन मानिए फ्रेंट्स शादी पार्टियों में जब हम लोग नाश्टा करते न सुभेरे चा पाईका टाइम है शाम हो गई है तो मैंने तो बना लिए इनके साथ में गर्मा गरम चाय और चाय के साथ में तो यह बहुत ही बढ़ियां लगते हैं चलिए तोड़ करके दिखाती हूं वाओ आप देख सकते हैं उपर से क्रंची क्रिस्पी अंदर से एक्तम सॉफ्ट चलि जरूर बनाईएगा यकीन मानिये फ्रेंट REM सभी आपकी ताριफ जरूर करेंगे तो अगर आपको मेरी मेंनत मेरी रेस्पी जराबी पसंद आ रही हो जराबी आपको लग रहा हो कि मेरी मेहनत बिल्कुल आपके कुछ काम आ सकती है तो प्लीज मुझे सपोर्ट जरूर कीज चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा सो फ्रेंड्स मिलते हैं इसी तरीके के नए वीडियो में तब तक के लिए जाए हिन जाए भारा, टेक केर, बाब बाई